अगर अब तक आपने चैनल को लाइक शेयर और सिस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज लाइक शेयर सिस्क्राइब और आप सभी बच्चों की हेल्प के लिए मैंने एक बुक बनाई है हमारे पास इस टाइप के एक्जामपल चल रहे है तो पहले ही देख लेते एक्जामपल क्या है किस टाइप के हैं और फिल यह फॉरस टाप ठीक है तो इस पास कोई फंक्षन होगा हमें दिखाना होगा कि यह फंक्षन इस इंत्रीगर एक्वेशन का सॉलेशन होगा तो इस फंक्षन को इस integral equation का solution दिखाने के लिए हमें ये 4 step वहाँ पे follow करके solution निकालना होगा ठीक है तो देखो सबसे पहला step में क्या करना है हमें जो integral equation होगी उसमें LHS और RHS लिखना है आपको फिर उसके बाद step number second में हमें ये चीज़ चेक करनी है कि जो ये function है ये LHS में present है या RHS में है या दोनों में है फिर step number third में जिसमें भी present है उसमें इस function की value रखकर उसको solve करना है और solve करने की बाद वेटा हमें step number four में ये चीज़ देखना है क्या LHS equal to RHS है अगर है तो हम भोल देंगे solution है अगर नहीं है तो solution नहीं है वही चीज़ में आपको बता रही हूं हमारे सारे के सारे example इस तरीके से show verify तो अब इसलिए हमें ये चीज़ दिखा नहीं है कि इसका solution है तो हमारे पास LHS equal to RHS आएगा और जब LHS equal to RHS आएगा तो उसका solution बन जाएगा ठीके बेटा तो ये four step को आपको mind में set करके रखने है अब बेटा सबसे पहले example को देखेंगे कि example क्या है फिर उसके solution पर चलेंगे देखो अब देखो सबसे पहले हम ये देखेंगे कि जो मैंने अभी four step बताया और जिस type के question के बताया क्या ये उसी type का है देखो function को जो ये है हमें इस integral equation का solution show करना है दिखाना है मतलब हमें ये चीज़ दिखानी है कि ये function इस integral equation का solution है तो इससे match कर रहा है तो इससे match कर रहा थे इसका मतलब हमें ये four step करके दिखाके इस दिनकी help से हमें इनका solution निकालना होगा ठीक है अब देखो बेटा यहाँ पे यहाँ पे हमारे पास जो k है ये x & t का क्या है function xo t दो variable है यहाँ पे x & t का function है और इस तरीके से इस form में defined है ठीक है बेटा इतना के लिए रहो गया हमें example तो आपको समझ आगे होगा इस function को इस aquí all equation का क्या दिखाना है हमें solution दिखाना है और हमारे पास a integral equation is type की है और यहाँ पे इismo devil जो है हमारे पास integral equation का इस तरीके से define किया गया क्यों प्योंकि यहाँ पे 자同ique तो वहां पर यह कर्णल दिया गया है और इससे पहले मैंने इसी टाइप का एक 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 जामपल और रेडी में करा चुकी है ठीके बेटा आप देखों तो जिब सॉलुशन पर हम जाते हैं तो सॉलुशन पर सबसे पहले हम लिखते हैं गीवन इंट्रिगल इक्युएशन तो म तो हमें जो कर्णल यहां पर दिया है यह किस तरीकी से डिफैंड किया गया है वो भी तो यहां पर लिखेंगे ठीके इसके साथ लिखते हैं कि हमारे पास यह इंट्रिगल इक्युशन हमें भीवन है इसको हम आ लेते हैं इक्युशन नम्बर फरस्ट सॉरी यहां पर यहां आप यहां पे हैं और साथ में निया हुआ है करनल हमारे पास क्या है यह है उसके बाद हमें डिएयग है function function है हजिए आप यह चीज तो आपको आप तक समझ आगी होगी अब हम अपने स्टेप पे चलेंगे फिर ही समझ फिर अबटाश आप सबसे पहला step नमबर 1st से पहले हमने given चीज़े लिखने है solution में step number 1st जो है हमारे पास step number 1st में वो कहते हैं कि आपको LHS और RHS लिखना है इतना ही बाद समझा है बेटा अब देखो LHS RHS किसका लिखना है बेटा LHS RHS लिखना हमें integral equation का अब देखो integral equation में हम equal to पे जाएंगे equal to के इधर वाला जो portion होता उसको बोलते हम LHS left hand side और equal to के जो इधर वाला portion होता उसको बोलते हम right hand side ठीक है तो मैं LHS RHS की value लिख दूँ यहां पर तो मेरे पास LHS है यहां पर u of x minus k pi square by 4 integration 0 से 1 यहां पर k xt u of t और यहां पर आ जाएगा बेटा मेरे पास dt तो यह मेरे पास आगे LHS यहां तक और RHS क्या है x by 2 इतना के लिए अब देखो इस दफसे इतना के लिए रूगी पिटा है अब आगे first step के बाद यह मेरे यहां से अटा देख फर्स step के बाद second step क्या होता यह है step number first step number second हमारे पास होता है check करने का अब हम यह check करेंगे कि जो यह मेरे पास function है u of x यह LHS में है कि RHS में है जब मैंने check किया तो मैंने देखा यहां पर बिटा कि यह मेरे पास LHS में यहां पर भी है और यहां पर LHS में तो present है ठीक है पर अगर RHS में देखू तो RHS में नहीं है ठीक है तो जिसमें भी present है third step में हम उसमें इसकी value रख कर क्या करेंगे solve करेंगे ठीक है step number first LHS लिख दिया step number second RHS लिख दिया step number ठीक है अब दिखो step number first में हमने LHS RHS लिख दिया step number second में हमने यह चेक कर लिया कि यह function है वो LHS में present है कि RHS में अब step number third होगा उसमें क्या करेंगे जिसमें भी present है उसमें इसकी value क्या करेंगे put करके solve करेंगे this is the step number third अब मेरे पास यह present है LHS में तो LHS में इसकी value रखके मैं इसको क्या करूंगी बेटा solve करूंगी ठीक है अब देखो इसकी value रख लेते हैं यहां पर जब मैं इसकी value यहां पर रखूंगी तो u of x की value क्या मेरे पास ? sin pi x by 2 pi x by 2 minus k pi square by 4 ठीक है integration 0-1 यहां पर kernel as it is यह जो है function x and t का अब यहां पर u of t चाहिए मेरे पास तो given है u of x मुझे चाहिए u of t मतब x की जगे t चाहिए तो x की जगे t पुट कर दो जब इधर पुट करेंगे तो इधर भी आएगा तो x की जगे t पुट कर दिया तो मेरे पास u of t की value कहां क्या आ गई ? sin pi t by 2 और यहां पर dt बास समझ आई बेटा तो यहां तक आई वो pages आपको समझ आगी हुए किस तरीके से आया यह हमने क्यों लिया क्यों तो मुझे यहां पर इसकी need थी ठीके तो हमने यहां पर इनकी इसकी value पूट कर दी और सब चीजे as it is है और इसकी value पूट कर दी अब हमारा mean अगला जो काम है वो इसको solve करना है LHS को solve करके तब ही तो इसकी value चाहिए इसकी value मुझे यह given है दो value given है तो ऐसे case में हम क्या करते हैं break करके करते हैं कि यहां से यहां तक यहां से यहां तक कुछ इस तरीके से ठीक है अब देखो अब इसको break करते हैं अब break करने के लिए पहले आपको यहां पर समझा देती हूं फिर आगे चलने ठीक है आप देखो जिब ब्रेक करने की बात आएगी देखना आगे कहां तक किया हुआ है यहाँ पर break कर चुके है तो हम break से अभी पीछे ही चलते हैं ठीक है अब देखो मेरे पास यहाँ पर क्या था LHS जो थी मैंने यहाँ पर cut कर दिया LHS मेरे पास आया था यहाँ पर sin value के sin pi x by 2 ठीक है माइनस के pi square by 4 और यहाँ से integration 0 से 1 k x t u of t के value के आया थी मेरे पास sin pi t by 2 और यहाँ पर बेटा d t यह मेरे पास आई है ठीक है LHS अब मुझे इसको आगे जो मैंने आपको step दिखा है उसमें break करके दिया हुआ है अब देखो break किस तरीके से करना सेम वही method अपनाना जो से पहले वाले example में मैंने किया था मैं पहले line की चलेती हूं ठीक है अब बताती हूं कैसे करना अब देखो यहाँ पर integration चल रही है वह with respect to t चल रही है अब t के respect में integration चल रही है तो t हमारे पास जो लिमिट होंगी यह भी t की होंगी तो t मेरे पास 0 से 1 तक क्या कर रहा है vary कर रहा है तो यहाँ पर मैंने 0 लिख लिए और यहाँ पर मैंने लिख लिया 1 तो मेरे पास जो t है वो यहां से यहां तक क्या कर रहा है vary कर रहा है इतना के लिए अब दोखो जब मैं यहाँ पर इसकी value रखने की बात करती हूं ठीक है तो मेरे पास इसकी value कैसे है जब मेरे पास x जो है 0 से t के बीच में होगा तो मेरे पास इसकी value यह है और इसकी ALAR करने वाली चीज़ आनी चहिए तभी हां वाली दो यहां पर थिक पर्ट र करने के टाइम पर रहे हैं टिसे कि अ तो किसम पयर blossom से कने का अगया है को हुआ है ताएघ्ड से बन जा रहा है तो मिरे पास टी विएरी कर रहा है तब ही इसमें और इसमें जो बर्चे का थी वैलियु वह हम फू रहे इसी तरीकाी से टो करते हैं बट बेटा जो हुमारे पास यहां पर T-vary करें तो मुझे यहां पर ऐसे दिखना है कि T-vary करना चाहिए यहां पर T-vary करना चाहिए बट गिवन तो हमें यहां पर X है X-vary कर रहा है तो इसको हम अडजेस्ट करेंगे और कैसे करेंगे वो चीज़ जिहान रखना ठीक है यह चीज बहुत ज्यादा important है के लिए अब देखो मैं पहले इस पर चल रहे हूं मेरे पास जो 0 से यहाँ पर T और T से कहाँ पर 1 ठीक है यहाँ पर 1 यहाँ पर 0 अब देखो जो X है वो मेरे पास 0 से T के बीच में है और T से 1 ठीक है तो मेरे पास जो X है वेटा वो 0 से 1 के बीच में तो होगा कही न गई तो मैं मान लेती हूँ यहाँ पर कि मेरे पास यहाँ पर X है इस जग है बास समझाए ठीक है अब देखो यहाँ पर दोनों में difference क्या है यहाँ पे जो मेरे को कर्णल दिया हुआ है इसमें क्या कर रहे है इसमें x vary कर रहा है और t को यहाँ पे fix कर दिया ठीके बट जब हम integration निकाल रहो है यहाँ पे हमारे पास t vary कर रहा है बास समझाई? ठीके अब मुझे यहाँ पे x fix करना पड़ेगा क्यों? क्योंकि मुझे यहाँ पे t vary कराना है बास समझाई? क्योंकि खेल तो x t का ही है ठीके? यहाँ पर x vary करना t को fix करना पड़ा fix किया हुआ है ठीके? बट मुझे यहाँ पे t vary चाहिए तो इसके लिए मुझे यहाँ पे x को fix करना पड़ेगा और एक्स जो है वो जी रूवन के बीच में ही कहीं न कहीं है इतना के लिए रोगे बटा ठीक है आई वोप यह चीज तो समझ आपको अब देखो दूसरी चीज यहां के अगर मैं बात करूं इस वाले इंटरवल की एक मिनट इसकी बात करूं मैं और मैं बात करू इस वाले पॉर्शन की ठीक है तो यहां पर मेरे पास क्या होगा जब टी यहां से यहां तक जा रहा तो टी यहां पर होगा और यहां पर भी होगा अब जब टी हम इस से इसके बीच में रहेंगी है ना और टी जोब हम इस से इसके बीच में हमने यहां पर ब्रेक कर दिया जिब break करेंगे तो यहां पर यह चीज लिखेंगे, यहां पर ब्रेक करने पर 0 से X तक गया, यह पूरी चीज एज़ीज है और X से बनता, और सब चीज़े एज़ीज है, यह पूरी की पूरी, ठीक है, यहां पर, इतना के लिए समझे, मैंने ब्रेक का आपको बता दिया, 0 से X और X से 1, ओके, ठीक है, बास समझाए, इस चीज़ को मैं दुआरा बता रहे हूं, दियान से समझना, यहां पर जब हम इंट्रिगेशन निकाल रहे हैं, तो इंट्रिगेशन निकालने के लिए हमें इसकी वैल्यो चाहिए, और इसकी वैल्यो दो यहां पर, एक यहां प करने के लिए, 0 से 1 के बीच में ब्रेक करना पड़ेगा, और देखो, यहां पर हमारे पास T के रेस्पेक्ट में इंट्रिगेशन हो रही है, तो T वैरी करेगा 0 से 1, इतना के लिए, ठीक है, तो जब हम ब्रेक करेंगे, तब भी तो हमारे पास T ही वैरी करना चाहिए, और करने के लिए, हम यहां पर कोई जर नली, जैसे मैंने जैद बताते है, यहां पर कोई चीज फिक्स करते हैं, ठीक है? बथ समझाई, तो मुझे यहां पर तबी मैं कर्ねल की वैलिज रखता हूँगी, जम मेरे पास यहां पर कोई फिक्स हो जाए, और यहां पर T वैरी करें, बट जब हम कर्णल वाली उसमें गए तो हमारे पास यहां पर x vary कर रहा है और t को fix कर दिया बट बेटा मुझे तो यहां t vary चाहिए x नहीं चाहिए बास समझाई तो बेटा जो हमें यहां पर fix करना था हमने क्या किया हमने देखा कि जो x है वो 0 से 1 के ही बीच में हैं जब x vary कर रहा है तो तो t को fix किया अगर बाइचांस एक चीज हो हो बाइचांस अगर यहां पर dx होता ना तब हम यह value रख लेते डारेक्ट तो यहां पर dx नहीं है यहां पर dt है तो यहां पर t मेरे को vary कराना है तो इसका मतलब यहां पर x को fix करना पड़ेगा क्योंकि भी इनके बीच में कहीं ना कहीं है ठीक है इतना के लिए रोगया अब देखो यहां पर एक चीज और समझना बेटा अब यह टी यहां पर यहां पर मैं t कोई भी value लूँ सब की सब मेरे पास x से छोटी है या नहीं मैं यहां पर blue से लेती हूँ जितनी भी t की value यहां पर होंगी सब की सब यह सारी जो value होंगी यहां पर सब की सब x से छोटी होंगी या नहीं होंगी होंगी ठीक है अब यहाँ पर यहाँ पर मैं जितनी भी टी की वैल्यू यहाँ पर लूगी वो सब की सब मेरे पास क्या होंगी एक से बढ़ी होंगी ठीक है यहाँ पर टी की जितनी भी वैल्यू है एक से छोटी है यहाँ पर टी जो है वह X से क्या है बड़ा है अब हमें change करने की अप ऐसे करने की जरूरत नहीं है या इसकी दुआरा value लिखने की जरूरत नहीं है यहीं से इस case के base पे हम यहाँ से ए चीज़े बता देंगे कि यहाँ पर क्या आएगा इसकी K of x T की value यहाँ पर क्या आएगी और वहाँ पर क्या बात समझाई बेटा के लिए अब देखों यह चीज़ कहां पर दिख रही है T less than equal to x बेटा मुझे दिखाई दे रही है यहां पर तो मैंने उसी से बोल किया है जिससे यहां पर लिखाया ठीक है T less than x less than equal to x ठीक है अब हम बात करें इसकी कि x less than t x less than t है यहां पर बात समझागी कि x की value less than equal to t अब देखों जब मेरे पास यह इसमें आएगा T जब यहां से यहां तक vary करेगा तो मेरे पास इसकी value क्या होगी यह जब मेरे पास t यहां से यहां तक आएगा x से लेके 1 तक तब मेरे पास की x t की value क्या होगी यह बात समझागी ठीक है इस case में यह और इस case में मेरे पास यह तो यही value आ गया हो put की होगी देखो यह सब एज़िटी मेरे पास lhs को solve कर रहे तो मेरे पास lhs यह आगे यहां पर इसकी value यह 10 और 10 यहां तक तो फिर हमने यहां से ब्रेक किया 0 से x तक और x से 1 तक और यह एज़िटी से लिए ठीक है यहां पर आप इसकी value भी सकते हो यहां पर जैसे मैंने लिखी हुई है अब देखो 0 से x में इसकी क्या value है अभी तो बताए मैंने 0 से x में यह वाला case है तो यह वाला case हुआता है इसकी value ही 1 by 2 t 2 minus kx 1 by 2 1 by 1 by 2 t 2 minus kx और इसकी value ठीक है अब यहां पर plus sign है तो आगे देख लेते हैं प्लस sign हो गया बिटा यहां पर यह प्लस sign हो गया अब integration मेरे पास कहां से कहां तक चल रही है यहां से x से 1 तक और ut की value रख देंगे dt की अब फिक की x t की value देखेंगे ठीक है ut की value यह है और dt अब यहां पर k of x t की value देखेंगे ठीक है तो मेरे पास जो इस case में चल रहा है वो कहां से चल रहा है x से लेके 1 तक x से लेके 1 तक x से लेके 1 तक क्या case मेरे पास यह तो इस case में आएगा यह 1 by 2 x 2 minus के t 1 by 2 x 2 minus के t इतना के लिए रहो गया बटा देखो बटा यहां तक आपको समझ आ गया अब यहां पर देखो यह वाली line जो कैसे आई है किस तरीके से आई है वो समझाने वाली है ठीक है अब यहां पर sin pi x by 2 यह तो मेरे पास यहां से as a design चीक है अब इसको solve करके वो next line लिखी रही है पहले में इसको यहीं पर solve कर लेती हूं फिर वहां पर बताती हूं आपको ठीक है बटा देखो यहां पर यह है मेरे पास अगर मैं इसको एक सास लूं ब्रैकेटी जो यह वाल यहां तक है तो उसकी हम क्या करेंगे अंदर multiply कर देंगे इसकी पूरी ठीक है तो मेरे पास ही आएगा यहां पर प्लस माइनस माइनस होगा और यहां पर integration 0 to x यह वाला आप देखो पाई इसके अगर यह हो जाएगा 4 to the 8 ठीक है मेरे पास t as it is 2 माइनस के x और यहां पर है बेटा sin pi t by 2 dt इतना के लिए रोगा यह पूरा जो ब्रैकेट यहां से हमारा यहां तक चल रहा है हमने अंदर इस से इस वाले portion से बात समझाए इस portion से ठीक है इतना के लिए अगर मैं बेटा इसको solve करना चाहूं देखो मेरे पास यहां पर integration हो रही है वह हो रही है with respect to t ठीक है तो इसका मतलब x वाली जो term होगी वो भी ऐसे constant treat होगे जो constant है वो भी ठीक है वो तो है यह constant ठीक है इतनी बात समझाए बेटा integration t यह respect में हो रहा है तो x वाली term क्या होगी ऐसे constant treat होगी जहां पर x से यह वाली term तो है इसको constant की तरह treat होगी तो इसका मतलब यह क्या होगी integration से बाहर आ जाएगा ठीक है तो यहां पर 2-x जो है वो बाहर आ जाएगा क्यों आया क्योंकि integration t के respect में है तो x वाली जो term होगी वायसे constant treat होगा ठीक है फिर मेरे पास यह वाला यह तो है constant तो constant क्या होता integration से बाहर आ जाता है ठीक है तो यहां सो जो बचा t वाली term एक ही बचे t वाली term एक ही बचे by 2 dt अब यही चीज वहां पर लिखी हुई है minus 2-k x minus 2-k x pi-k by 8 integration में यहां पर 0 से x t sin pi by t और dt यही चीज यहां पर लिखी हुई है ठीक है minus 2-k pi-k by 8 2-k x t sin pi by t dt ठीक है तो किस तरीके से बात समझे वह आगी ना पेटा आप देखो इसकी multiply जो होगी अब किस से होगी पेटा इस वाले term से multiply होगी तो वहां पर minus है किस से multiply होगी एक बार हम वहां पर लिख लेते हैं ठीक है minus के pi square by 4 से तो देखो plus minus क्या हो जागा यहां पर minus इतनी बात समझागी पेटा ठीक है अब देखो वहां पर होगी है pi square by 4 से तो plus minus का केस तो समझ आगे आपको यहां पर है मेरे पास integration 1 से 4 1 by 2 और यहां पर एक मिनट पेटा इसको थोड़ा सा ऐसे कर लेते हैं यहां पर अंदर क्या है मेरे पास x और यहां पर है 2 minus के t और यहां पर आ जाएगा साइन, pi, t by 2 और dt अब देखो वेटा हमारे पास integration हो रही है वह हो रही है with respect to t अगर t के respect में हो रही है तो जो x वाले tau होगी वह as a constant treat होगी तो constant हमारे पास integration से बाहर आ जाता है और यहां पर 1 by 2 तो मेरे पास constant है ही है तो यह भी integration से क्या जाएगा बाहर तो यहां पर pi square by 4 multiply 1 by 2 और x ठीके यहां पर integration जो है हमारे पास x से 1 ठीके और यहां पर remaining t वाले time हमारे पास बचेगी अब मैं इसको अगर solve करूंगी तो यह हो जाएगा प्लस माइनस माइनस हो गया pi square x by 8 integration x से 1 ठीके है और यहां पर 2 माइनस के t है यहां पर गलती से बेटा 1 लिखा गया है 2 माइनस के t 2 माइनस के t sin pi t by 2 dt ठीके बेटा तो यहां तक का step आई वोप आपको यह अच्छे से समझा आ गया अब हम आगे की calculation करते हैं यहां तक हो गया हमारा अब देख बेटा अगर मैं बात को हूंगी यह वाला portion मेरे पास as it is यह as it is रहेगा अब जो हमारे पास यह वाला portion है यह अब मुझे इसके integration करनी है ठीके प्योंकि हमें तो यह solve पूरा ही solve करना है ना तो solve करने के लिए मुझे यह integration करनी है और यह वाला portion solve करना है तब ही तो होगा ठीके अब देखो मैं इसको ले लेती हूँ फिर बताते हूँ कैसे आया ठीके मैंने यहाँ पर लिया 0 से x t sin pi t by 2 और dt अब देखो मेरे पास t t के respect में हमारे पास यहाँ पर integration हो रही है और एक यहाँ पर t है और एक यहाँ पर t है तो हम यहाँ पर कैसे करेंगे first और second वाला portion अब integration वाला जो हमारे पास होता है integration by parts का जो रून होता है उसकी हिसाब सब हम करते हैं अब देखो यह t मेरे पास as it is रहेगा अब इसका करेंगे हम integration तो sin pi t by 2 इसका integration क्या होगा बेटा देखो हमारे पास एक formula होता है simple मैं पहले formula बता देती हूं फिर simple तरीके से कैसे धियान रखना है वो चीज़ समझना formula हमारे पास होता है ऐसे sin ax dx इसका मुझे integration करना तो इसका क्या होता है तो simple sin x का क्या होता मेरे पास sin x का होता minus के cos x ठीके तो यहाँ पे simple यहाँ जाएगा और फिर जो इस x के साथ है यहाँ पे जो भी है वो आ जाता है मेरे पास नीचे plus के c इतनी बात समझाए पेटा ठीके clear तो वही काम हम यहाँ पे करने वाले हैं आप इस formula से धिहान रख लो कि sin x का क्या होता है sin का होता है हमारे पास minus के cos x ठीक है और जो x के साथ है जैसे यहाँ पे x है यहाँ पे इसके साथ जो है वो आ जाएगा नीचे ठीक है तो इसी का use करेंगे हम तो अब हम कैसे लिखेंगे ठीक है बात समझागी ना यहाँ पे मैं लिखूंगी इस sign का मुझे पता है minus के cos होता है और यह पूरा का पूरा as it is जैसे बोल रही हूं वो दिहां से समझना sign का जो होता हो minus के cos होता है ठीक है यहाँ पे x है तो x आता है अब यहाँ पे यह है तो यह आएगा as it is ठीक है आप देखो जब integration करेंगे आपका t तो यहाँ पे t के साथ क्या है और यहाँ से यह चीज हो जाएगी ठीक है यह वाला फास्ट एसटी सेकिंग का integration minus sign आता है फिर हमारे पास integration आता है first का derivative तो t का derivative क्या हो जाएगा मेरे पास one और second का integration तो integration तो मैंना भी किया है minus के cos π.t by 2 और यहाँ पे जो t के साथ है वो नीचे और फिर यहाँ पे dt इतना दिहां रखना है साइन का minus के cos और यहाँ पे जो है वो as it is ठीक है और जो t के साथ है वो नीचे clear तो वही चीज बेटा यहाँ पे लिखी हुए है आप एक बार चेक कर लो यह as it is है यह पूरा का पूरा portion as it is है ब्रैकेट लगाया अब इसका integration देखो इस पूरी इस पूरी टम को solve किया तो इसकी जेगे मेरे पास क्या है यह वाला तो देखो ब्रैकेट में यहाँ पे क्या t यह रखती और यह ब्रैकेट में ही तो आएगा क्योंकि यह इस से अलग है ना पिटा यहां ठीक है और यह मेरे पास माइनस माइनस कोस दिस पाइवाइट पाइटी बाइटू और यह हो गया पाइवाइट टू ठीक है और यह पूरा ठीकços पिर माइनस साइन माइनस साइन इंटरिएशन जीनो से एकस और यहां पर वाज टू कि पिर यह पूरा का पूरा भी ब्रैकेट यहां पहले सकतो आप्धिक के सिर्च क्लियर होगी यहां तब बेंस पर अपने स्ट प्रफ चलते हैं इसका भी बेटा सेम ऐसे ही करना है अब मुझे solve करना इसको ये वाला portion तो मेरे पास as it is है इसको solve करना है तो यहाँ पर देखो मेरे पास x से 1 यहाँ पर है 2 minus k t और यहाँ पर sin pi t by 2 और यहाँ पर आ जाएगा बेटा dt अब देखो तो मेरे पास यहाँ पर क्या होगा फर्स्ट तो as it is better second का integration पास समझाई second का integration और अभी मैंने आपको बताया साइन का integration क्या होता है minus k cos ठीके फिर जो यहाँ पर है वो as it is जो भी अंगल है अब इस t के साथ यहाँ पर t के respect में हो रही है तो t के साथ वाला क्या है यहाँ पर तो जो t के साथ है वो नीचे है ठीक है इतना के लिए बिटा ठीक है और यह integration हो गई हमारी और यहाँ से एक से लिके जो मतब यहाँ पर लिमिट इस इस दा लवा लिमिट फिर माइनस साइन इंट्रियेशन ठीक है यहाँ पर क्या होगा फिर्स्ट का derivative तो अगर मैं टू माइनस टी का derivative करूं नहीं तो constant का क्या होता जीरो और टी का क्या हो जाएगा वन तो यहाँ पर आ जाएगा बेटा जीरो माइनस के वान ठीक है और फिर इसका इंट्रियेशन साइन का क्या होता माइनस के कॉस्ट और जो एंगल है वो एस टीस और टी के साथ जो है वो नीचे इस तरीके से आपको धियान रपना है ठीक है अब आप चेक कर सकते हो क्या यहीं है दे बॉकर यहां पर हमारे पास आएगा यह त्ब्रैकीट दू tänप की πाई यहां पर तो यहां पर यहां पर ति Μाइनस की उस प्अ इसकी जगह आएगा यहां पर x ओके बेटा यहां से x से 1 पर minus sign integration यहां पर बेटा यहां पर भी mistake की हुई है यहां पर मेरे पास आएगे x से 1 ठीके इसको सही कर ले ना अब देखो जीव माइनस मन क्यों जागा माइनस वन और यह वाला माइनस की कोस पाइटी गाइट तू और यह दीटी ठीके इतना यहां तक के लिए रहो गया यहां तक मैंने करा दिया ओके अब आवब देखो यहां तक के लिए अब क्या करेंगे यह चीज़ तो अब देखो यहां पर अपर लिमिट रखेंगे माइनस के लोवर लिमिट ठीके और फिर इसको आगे सॉल्फ करेंगे ठीके सिमिलर यहां पर अपर लिमिट माइनस के लोवर लिमिट फिर इसको आगे सॉल्फ करेंगे अ देख़ा आगे यहां पर पहला वाला portion तो सेम है क्या है साइन पाइए एक्स बाइट यह तो मेरे पास as it is साइन पाइएग्स बाइट माइनस पाइस के टू माइनस के एक्स बाइट भी मेरे पास as it is रहीगा यह वाला पुरा portion ठीक है अब bracket वाली time हम यूज मदब करते हैं अब देखो यहां पे ना यह portion ली दिया ठीक है और उसका integration कर दिया और यहां पर भी यह चीज as it is है पहली मिट रखके यह portion आ गया और इसका integration कर दिया अब देखो कैसे किया पहले हम वहां पे निकाल लेते हैं फिर यहां पर मैच कर लेते हैं ठीक है इसको थोड़ा सा ओपर कर देते हैं हमारे पास ही यहां पर अब देखो मेरे पास यह पूरा का पूरा portion तो एसिटीव है साइन पाई एक्स बाई टू माइनस के पाई स्केयर टू माइनस के एक्स बाई एट यह इस इस है आप देखो यह ब्रैकेट में है आप देखो जिम्में यहां पे ओपन करूंगी यह वाला portion देखो बटा तो अपर लिमिट रखो तो जहां जहां टी है वहां पे एक्स रख पाई एकस बाई टू ठीक है और अपन में यहां पे पाई बाई तू के लिए फिर अपर लिमिट माइनस के लोवर लिमिट अब टी की जगह जिरो पूट करूँ तो पूरी पूरी यहां पर जिरो मुल्टिप्लाइब दिस यहां पर देखो अगर मैं रखू टी की जगह 0 पर फिरोवर जिरो हीं यहां पर बन जड़ेगा की इतना कि लिए ठीक है अब देखो यह पौर्षन तो नहीं है अब यहां पर मेरे पास क्या है the integration is 0 से x अब देखो माइनस माइनस क्या हो जागा पैठाओ मैं यहां प warmthकौ पार्ट वैट्ट और यहां पार वाई और राज वाला है अब भी पहले मैं इतने portion को solve पर लूँ ठीक है उसके बाद इस वाले को बताते हैं अब यह चीज़ता आजटी ही चल रही है यहाँ पर यहाँ पर 2 माइनस के पाई स्केयर 2 माइनस के एकस बाई एंत ठीक है पेट आप देखो यहाँ पर 1 प्लस गाइनस और यह 0 ठीक है अब देखो यहाँ पर इसका अब यह 2 उपर पाई नीचे अब यह मेरे पास अलड़ी कॉंस्टेंट है तो इंट्रिगेशन से बाहर आ जाएगा तो 2 बाहर पाई बाहर आ गया ठीक है क्योंकि नीचे है तो यह उपर चला जाएगा तु बाहर और पाई फी बाहर अब मेरे पास जो इंट्रिगेशन है वो है कॉस की है तो कॉस एकस अगर डी MUR देखो का क्या होता है साइन एकस डीकस और जो एकस के साथ है वह ल rotate अलग यहाँ प्लस के से ठीक है तो वही काम करना हमें सिरभ और को कोस का दिहान रखना है ठीक है और तो जो उसके साथ हो नीचे आ जाएगा आप देखो कोस का क्या होता है यहां पे मेरे पास होता है साइन जो भी एंगल है यहां पे ठीक है और जो टी के साथ है टी के साथ क्या पाइवाइटी वो नीचे है के लियर और यहां पे टू वाई पाई तो बहार है न और यहां पे लिमिट यह यहां तक का सॉलिशन हो गया हमारा ठीक है इतना खिलिए बटा को उसका साइन जो है एस इत इस आटी के साथ जो है वो नीचे अब यह चीज मेरे पास क्या रहेगा साइन पाई एक्स बाई के x by 8 ठीक है बेटा और यहाँ पर minus k2 x upon pi और यहाँ पर आएगा मेरे पास क्या आएगा बेटा यहाँ पर आएगा मेरे पास cos pi x by 2 ठीक है और 2 upon pi ऐसे तो यहाँ पर x रखेंगे ठीक है अपर limit minus k lower limit तो आप पर limit t की जगे x रखना है तो यहाँ पर मेरे पास आएगा sin pi x by pi by 2 कितना के लिए है ठीक है minus के करेंगे और यहाँ पर t की जगे 0 रखेंगे तो sin 0 क्या होता है बटा 0 ठीक है तो इसे लिखने की निट यहाँ पर है नहीं इसको यहाँ से हटा दो अब देखो यह pi by 2 2 पर चला जाएगा तो मेरे पास यहाँ पर आ जाएगा अगर मैं इसको यहाँ से हटा देती हूं pi को pi by 2 को तो यह हो जाएगा में पास 2 upon pi ठीक है इतना के लिए है अब यहाँ पर अगर मैं इसको solve करूं तो यह क्या हो जाएगा तो 4 तो 4 4 by pi इसके है अब एक बार match कर लेते हैं क्या यही है यहाँ तक का match कर लेते हैं ठीक है अब देखो मेरे पास यह तो यहाँ तक का तो देख लिए था हमने अब यहाँ माइनस के 2x upon pi माइनस के 2x upon pi cos pi x by 2 cos pi x by 2 ठीक है यहाँ तक का तो match हो गया आगे प्लस के 2 upon pi है यहाँ पर एक बार देख लिएते हैं 2 upon pi मैंने पूरा solution नहीं कर दिया और यहाँ पर sin pi t by 2 upon pi sin pi t by 2 five by two और zero से x limit ठीक है मैंने पूरा ही solve कर दिया और यहाँ पर यह चीज मेरे पास यहाँ पर यह चीज agities है यह agities है और यहाँ पर इसको solve करके भी मैंने यह चीज़ दिखा दिया कि यहाँ पर 4 upon pi square sin pi x आएगा तो 4 upon pi square sin pi x by 2y तो यहाँ तक का इसका काम तो खतम हो गया हमारा ठीक है अब second time कहां देखते हैं कि लिए बटा अब second time पर चलते हैं अब देखते हैं second time हमारे पास किस तरीके से हैं अब यहाँ पर मेरे पास हमने यहाँ तक का तो portion कर लिया अब second जो है यहाँ पर यह वाला portion है अब देखें यहाँ पर minus k pi square x by 8 मेरे पास ऐसे हो ठीक है अब इसमें मैं क्या करूँ है यहाँ पर अपर लिमिट माइनस के लोवर लिमिट ठीक है तो अपर लिमिट मतब टी की जगह क्या रखना one तो two minus k one और यहाँ पर मेरे पास क्या आ जाएगा बेटा इंट्री के यहाँ पर ब्रैकेट में माइनस के कॉस और इसकी टी की जगह one तो यहाँ पर आ जाएगा आप एक्स रख देंगे और यहाँ पर आएगा बेटा मेरे पास माइनस के कॉस पाई टी की जगह एक्स रख दिया और यहाँ पर देखों यहाँ तक का काम फिनिश अब यहाँ पर देखना माइनस माइनस क्या हो जाएगा बेटा यहाँ पर प्लस ठीके इंट्रीकेशन एक से वान और यहाँ पर देखों फिर यहाँ पर माइनस साइन है तो माइनस माइनस प्लस प्लस माइनस माइनस बहार जो जाएगा मेरे पास आजएगा और यहाँ पर यहाँ पर आ से बाहर हो जाएंगे तो मैं यहां पर लिख सकती ही 2 upon pi तो यहां से यह फटा दो हटा दिया बेटा ठीक है और यह यहां तक यह वाला bracket clear अब देखो आगे minus के pi square x by 8 अब यहां पर 2 में से 1 गए 1 और minus अब देखो यहां पर cos pi by 2 तो cos 90 की value क्या होती है बेटा मेरे पास 0 होती है तो यहां पर इसके value 0 तो इससे multiply करके पूरा का पूरा 0 बन गया ठीक है और minus 2 minus kx अब देखो यहां पर minus minus यह हो जाएगा मेरे पास plus और यह 2 पर चला जाएगा और pi नीचे आ जाएगा इतना के लिए है और यहां पर cos pi x by 2 अब इसको गर मैं थोड़ा सा range करके लिखू तो मैं इसको यहां पर 2 लिख सकती हो थोड़ा सा range करके यहां पर यह वाला 2 उपर 2 minus kx upon pi ठीक है इतना के लिए पेटा यह हो गया मेरे पास इस bracket को पूरे को solve कर दिया इसकी cos pi by 2 में cos 90 की value जो होती ही मेरे पास क्या होती है 0 cos 90 की value 0 तो पूरा का पूरा यहां पर यह पूरा का पूरा portion बन गया 0 माइआ प्लस माइनस माइनस प्लस हो गया और यह इसको solve कर रहा है ठीक है तो यहां से हम लिख सकते हैं सिर्फ मेरे पास इदर से इस पूरी value से यह जो value है पूरी की पूरी इससे यह निकल के आया ठीक ह फिर यहां पर मेरे पास क्या आएगा 2 upon pi तो है अब इसका क्या करेंगे integration अब बैटा मुझे पता है cost का क्या होता बैटा sign और जो है वो as it is पटी के साथ जो है वो नीचे और इसके यहां पर limit लगा दो चीके अब bracket बन इतना के लिए रोगे बैटा ठीक है अब आगे देखो pi square x upon 8 अब यहां पर 2 2 minus k x upon pi और यहां पर आजाएगा cos pi x by 2 अब यहां पर 2 upon pi अब पहले अपर limit रखो फिर minus की तो अपर limit में टी की जगह बन रखना तो यहां पर आजाएगा मेरे पास sin pi by 2 upon pi by 2 और यहां पर minus k sin pi x by 2 और टी की जगह एक सर्का pi by 2 यह चीज आगी मेरे पास ठीक है पेटा यहां से यह bracket से है ओके तो यहां पर pi square x by 8 और यहां से मेरे पास 2, 2 minus k x by pi और cos pi x by 2 अब देखो यह मेरे पास यहां पर sin pi by 2 की value क्या होती है sin 90 मेरे पास 1 होता है ठीक है तो यहां पर minus 2 minus 2 upon pi और यहां पर इसकी value 1 हो जाएगी पूरे की इसकी value क्या होती 1 तो 1 और यह 2 पर चला जाएगा तो यहां पर जाएगा 2 upon pi कैसे हो गया 1 upon pi by 2 तो यह 2 पर चला जाएगा ना तो 2 upon pi हो जाएगा ठीक है इतना के लिए minus और यह 2 पर pi नीचे और यहां पर हो जाएगा बैटा sin pi x by 2 ओके clear बैटा अब देखो minus के pi स्केर x by 8 यहां पर 2 2 minus के x by pi यहां पर आ जाएगा cos pi x by 2 और यहां पर इसके अंदर multiply कर दो to do the four pi square minus plus minus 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 plus minus minus plus minus minus plus और to do the four upon pi square और यहां पर यहां पर थोड़ा से यहां के joint में लगा ठीक है इतना के लिए अब देखते हैं आंके क्या value है इतना solve कर लिया हमने ठीक है अब क्या लिखा हुआ वह देखते हैं माइनस के देखो यहां पर माइनस के πाई स्केर एक्स बाई एक तो आज़े इस है ठीक है अब यहां पर जो है पाई बाई टू और एक से बाई ठीक है बटा इतना के लिए अब यहां पर इस वाल लाइन में इसके जगह यह अजग हया अज़ेटेग्ज है और यह पूरा का पूरा पूर्शन अज़ेटिक है अब इसको solve करके क्या है मिरे पास वो देखो माइनस के ना 4 अपोण pi square माइनस के 4 अपोन pi square अब पिलस के 4 अपोन pi square sign pi x by 2 PLUS के 4 अपोन pi square साइन पाई एकस बाई तो हमारे पास यहां तक का सोलिशन पूरा का पूरा हो गया है ठीक है अब आगे देखो बस एंड में ही चल रहा है अब यहां पर देखो किस तरीके से करना है और कैसे कैसे करना है ठीक है अब मैं जो इक ब्रैकेट्स इनको उपन कर देती हुँ ठीक है अब यहां पर देखो नीचे करते हैं यहां पर जगा रहे हैं मैंने यहाँ पर रखा sin pi x by 2 और यहाँ पर देखो इसकी अंदर यहाँ पर multiply करेंगे तो मेरे पास हो जाएगा minus, minus क्या हो जाएगा बटाई यहाँ पर plus ठीके और यह हो जाएगा मेरे पास क्या हो जाएगा यहाँ पर 2 pi square x 2 minus के x by 8 pi कैसे किया देखो pi square 2 minus के x by 8 pi square 2 minus के x by 8 और जो यहाँ पर 2x है 2x और pi ठीके अब minus minus plus और मेरे पास साथ में यहाँ आएगा यहाँ पर cos pi x by 2 इतना के लिए अदुटो यहाँ पर मेरे पास minus है यहाँ पर plus है तो plus minus minus फिर multiply यहाँ पर मेरे पास 4 pi square 2 minus के x अपन 8 pi square और यहाँ पर आजाएगा मेरे पास sin pi x by 2 अब देखो कैसे minus plus minus 4 pi square 2 minus k x अपन 8 pi square और यहाँ जो कि जो हम ऐसे multiply करते तो उपर की उपर नीचे की नीचे करते हैं ठीक है इतना के लिए रोगे बटा अब देखो यहाँ से होगया काव हमारा अब करेंगा हम नीचे वाले portion का minus अब इसके अंदर multiply plus minus minus ठीक है अब यहाँ पर आजाएगा pi square x अब जो यह 2 है यह मैं पहले लिख लेती हो और यहाँ पर आजाएगा 2 minus k x upon 8 pi और यहाँ पर बेटा आजाएगा मेरे पास cos pi x by 2 बास समझाए देखो plus minus minus यह 2 pi square x 2 minus k x उपर का पूरा एक साथ लिख दिया multiply करके अनीचे का pi ठीक है अर यह अब देखो यहाँ पर minus minus क्या हो जाएगा मेरे बच्चों यहाँ पर plus और यह 4 pi 4 pi square x upon 8 pi square अब देखो यहाँ पर कैसे किया minus minus plus 4 pi square x और अपोन में 8 pi square ठीक है और similar यहाँ पर minus plus minus और यहाँ पर हो जाएगा 4 यह वाला 4 ठीक है और यहाँ पर pi square x pi square x upon 4 pi square x upon 8 pi square इतना के लिए इतना के लिए 8 pi square और यहाँ पर मेरे पास आजएगा sin pi x by ठीक है यह हो गए मेरे पास यहां तक का solution अब देखो बटा मेरे पास यहाँ पर cos pi x by 2 cos pi x by 2 ठीक है अब यहाँ पर 2 pi square x 2 minus x upon तो यह वाला term और यह वाली term मेरे पास क्या है बैटा similar है बट यहाँ पर plus sign है यहाँ पर क्या है मेरे पास minus sign तो यह क्या होगा बैटा यहाँ से यहाँ तक यह वालस और यहां यह और यह क्या हो जाएंगे मेरे पास यहां पर cancel ठीक है तो कि same term है plus और minus opposite sign है इतना के लिए रुखिया अब आगे देखो अब मेरे पास यहां पर जो remaining term बची sign वाले यहां पर है यहां पर है और यहां पर है तो इहां पर मेरे पास common लोगी तो यहां पर बचएगा यहां पर बचेगा मेरे पास 4Pi² 2- X by 8Pi² और यहां पर बचेगा मेरे पास 4Pi² X by 8Pi² ठीक है और यह चीज मेरे पास यहां पर as it is फाहिस के एक्सपॉर एट फाहिस के लिए इतना के लिए यहां पर नहीं पर्लिए यहां पर जो इनको यहां पर इ Anders के एसके साथ लेकर ठीक है और यह चीज़ मेरे पास अब दिखो यहाँ पर 4 से इसे कैंसे करेंगे 2 पास केर से पाइस यह और डिकल की कैंसे यहाँ पर यहां पर बात करूँ तो मेरे पास चाहेगा sin π x by 2 और यहां पर देखो पाइस केल से पाइस केल कैंसेल 4 today इट पाइस केल से पाइस केल कैंसेल तो तो यहां पर मेरे पास 1-2- jetzt by 2 और यहां पर x by 2 यह बैकित हुआ है ठीक है इतना तेलिए अब इसको आगे सोग कर लेते हैं Sine Pi X by 2 अब देखो यहां पर 1 minus इस Bracket को Open करेंगे मेरे पास क्या होगा 2 upon 2 और minus minus प्लस ठीक है और X by 2 और यहां पर यहां पर यहां आ जाहेगा मेरे पास आप देखों यह चीज और यह चीज दोनों सेम है यहां पर है यहां पर इसको इसको केंसल करके वन तो यहां पर मेरे पास आजएगा साइन पाई एक्स वाय टू और यहां पे बन माव荚 की बं ठीक है तो यह भी मेरे पास क्या बन जाएगा यहां पे बिटा जीरो अगने इस से मिल्टिप्लाइ करूँ जी जी टू और यहां पे था ना तो इसको मैं थोड़ा से एक छोटा कर लेती हुआ जो हम देख पाएं यहां पे देखो साइन पाई एकस बाई टू पूरा का पूरा सॉल्व करके यहां पे आया में पास साइन पाई एकस बाई टू वन माइनस टू माइनस के एकस बाई टू माइनस के एकस बाई टू माइनस के एकस बाई टू और प्लस के एकस बाई टू ठीक है अब इस पूरे को सॉल्व किया जब मैंने तो यह वाली इस तरीके से होके यह पुरा पुरा जीरह बन गया रेमेनिंग मेरे पास बचा एकस बाइट तो यहां पर लास्टमा आंसर आगया एकस बाइट ठीक है कि लिए बटा समझा की बात ठीक है तो हम जो सॉल्व कर रहे थे हम LHS लेके चल रहे थे ठीक है तो हमारे पास जो LHS आई है वो मेरे पास क्या आई है निकल के बेटा LHS निकल के आई है यहाँ पे X by 2 ओके अब देखो बेक चलते हैं LHS निकल के आगी जो ही मेरे पास LHS कोई तो solve करे थे इसकी value निकल के आगी X by 2 अब मेरे पास RHS क्या आथ है यहाँ पे X by 2 तो जब मैंने third step तो हो गया ना पूरा third step में इसकी और इसकी value रखके इसको solve के इसकी value आगी X by 2 उसके बाद fourth step क्या है हम check करेंगे LHS और RHS क्या equal है तो देखो इसकी value X by 2 इसकी value X by 2 तो यहाँ से बोल सकते हैं LHS equal to RHS और जैसे ही LHS equal to RHS हुआ तो हम कह सकते हैं कि यह जो function है यह इस integral equation का क्या होगा solution है ठीक है बेटा तो आई वो पी चीज़ आपको अच्छे से समझ आ गया होगा तो यहाँ पर यही चीज़ LHS equal to RHS है तो हमारे पास यह function given है यह integral equation का solution ठीक है बेटा तो आई हो पाज का lecture आपको अच्छे से समझ आया होगा अगर आपको मेरी videos मेरे lectures पसंद आ रहे हैं तो please like, share and subscribe और उन बच्चों तक जुरू पहुचा है जिनको इनकी need है Thank you so much